तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और इंस्टेंट वीडियो में। देखिए, आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट भी आ रहा था कि क्या बिहार बोर्ड जो है मैट्रिक के मैथ का पेपर रद्द कर दी है। ठीक है, जितने भी अभी 10th class matric वाले जितने भी स्टूडेंट हैं उनके बीच ये मामला फंसा हुआ है और सभी लोग ये इसी बात की चर्चा कर रहे हैं और कंफ्यूजन में है, वो लोग हतोत्साहित है कि पता नहीं मैथ का पेपर रद्द हुआ कि नहीं हुआ। सभी लोग इसी के बारे में, जितने भी स्टूडेंट हैं इसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं और इस डाउट में हैं। तो इन सारे डाउट को मैं आज की इस वीडियो में क्लियर करूंगी। हालांकि मतलब मैट, मैट्रिक के मैथ का पेपर रद्द होने का एक और वीडियो मैं इसके पहले अपलोड की थी, ठीक है, जिसमें मैं आप लोगों को बताई थी कि अगर मैट्रिक के मैथ का पेपर रद्द होता है तो मैं आप लोगों को इंस्टेंट वीडियो बनाकर ज़रूर बताऊंगी। तो इसीलिए ये वीडियो मैं आप लोगों को बता बनाई हूँ ताकि आप लोगों को सही जानकारी मिल सके और आप लोगों का इस वीडियो में हर एक एक डाउट क्लियर हो जाएगा। बस आप लोगों को पूरा अंत तक वीडियो देखना है, हर एक एक बात को ध्यान से समझना है। देखिए, सबसे पहले तो आप लोगों का जो मैट्रिक का यानी कि 10th class का एग्ज़ाम हुआ था 17 फरवरी से लेकर 24 फरवरी तक हुआ था, ठीक है। और जो 17 फरवरी पहला दिन आप लोगों का था एग्ज़ाम, उस दिन मैथ का एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है। फर्स्ट पाली और सेकंड पाली, यानी कि first Sitting और सेकंड Sitting दोनों जगह, दोनों पाली में मैथ का एग्ज़ाम हुआ। लेकिन उसी दिन मोतिहारी, पूर्वी चंपारण के, देखिए पूर्वी चंपारण के मोतिहारी जिला में मैथ का पेपर लीक होने की घटना सामने आई, ठीक है। और जितने भी मोतिहारी जिला के जिलाधिकारी हैं वो ये पेपर लीक होने की घटना को सुनकर ये जितने भी शिक्षा के अधिकारी थे सभी लोग इस सत्यता की जांच कर, जांच करने लगे कि क्या सच में पेपर लीक हुआ है, ठीक है। और यही जांच करते करते मतलब आज से 2-3 दिन पहले तो ऐसा लग रहा था कि मैथ का पेपर रद्द नहीं होगा, लेकिन पूर्वी चंपारण के मोतिहारी जिला के जिला अधिकारी ने रिपोर्ट कर दिया कि नहीं, मोतिहारी जिला के क्या होगा, जितना भी मैथ का पेपर फर्स्ट प्रथम पाली में हुआ है, first Sitting में हुआ है, उसको रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। तो फाइनली मैथ का पेपर तो रद्द हुआ है। सभी स्टूडेंट ज़रा मेरी बात को ध्यान से सुनिए, मैथ का पेपर तो रद्द हुआ है लेकिन पूरे बिहार में नहीं हुआ है, याद रखिएगा। अभी ध्यान, मेरी बात को फिर से सुनिए, मैथ का पेपर बिहार बोर्ड रद्द की है लेकिन पूरे बिहार में रद्द नहीं हुआ है, ये सिर्फ पूर्वी चंपारण के मोतिहारी जिला, मोतिहारी अनुमंडल में हुआ है, ठीक है, क्योंकि मोतिहारी ज़िले में ही पेपर, मैथ का पेपर लीक होने की घटना सामने आई थी, वो भी नहीं तो first Sitting प्रथम पाली का, जो प्रथम पाली का मैथ का पेपर हुआ था वो फर्स्ट पाली का ही मैथ का पेपर लीक होने की घटना हुई थी। और इसीलिए मोतिहारी जिला, जिला के जिलाधिकारी जो है वो क्या कर दिए, रिपोर्ट कर दिए कि नहीं मैथ का पेपर रद्द किया जाए। तो यहाँ पर आप लोगों को मालूम चल गया होगा कि मैथ का पेपर पूरे बिहार में नहीं रद्द हुआ है, सिर्फ पूर्वी चंपारण के मोतिहारी जिला में हुआ है, वो भी नहीं तो प्रथम पाली first Sitting का, ठीक है। और मोतिहारी ज़िला में 25 परीक्षा केंद्र है, यानी कि 25 एग्ज़ाम सेंटर थे जहां पर एग्ज़ाम हुआ था। उन्हीं 25 सेंटर में क्या हो गया है, ये मैथ का परीक्षा हुआ था, एग्ज़ाम हुआ था और उन्हीं मैथ के पेपर को रद्द कर दिया गया है। ठीक है, तो चलिए मैं आप लोग को शुरू से अच्छे से हर एक एक डिटेल्स आप लोग को पढ़कर बताती हूँ। देखिए मैट्रिक की, देखिए यहाँ पर लिखा भी है, मैट्रिक की 25 केंद्रों की पहली पाली की गणित की परीक्षा रद्द, यानी कि मैट्रिक 10th क्लास की 25 केंद्रों यानी कि 25 एग्जाम सेंटर की पहली पाली जो फर्स्ट Sitting में मैथ का परीक्षा हुआ था 17 तारीख को, वो रद्द हो गया है। ठीक है, अब ये कहाँ पर हुआ है, पूरे बिहार में नहीं हुआ है, सिर्फ पूर्वी चंपारण के, एक मिनट, सिर्फ पूर्वी चंपारण के मोतिहारी अनुमंडल के 25 परीक्षा केंद्रों की मैट्रिक की प्रथम पाली की गणित की परीक्षा रद्द कर दी गई है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर आप लोग को डरने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जान लेना है कि हाँ मैथ का पेपर रद्द हो गया है। ठीक है, दोबारा एग्ज़ाम भी होगा। तो आगे पढ़िए, देखिए आगे मैं आप लोगों को पढ़कर बता दे रही हूँ कि रद्द की गई गणित की परीक्षा 17 फरवरी को पहली पाली में हुई थी। जो मैथ का पेपर मोतिहारी ज़िले में रद्द किया गया है वो मैथ का पेपर 17 फरवरी को हुआ था और वही नहीं तो फर्स्ट Sitting में, प्रथम पाली में हुई थी। ठीक है, और पुनर्परीक्षा 24 मार्च को पहली पाली में होगी। और फिर से ये जो मैथ की परीक्षा रद्द हुई है, ये फिर से एग्ज़ाम होगा मैथ का, वो भी नहीं तो कब, तो 24 मार्च को। ठीक है, पहली, वो भी नहीं तो फर्स्ट Sitting में होगा। तो जितने भी स्टूडेंट जो मोतिहारी ज़िले से बिलोंग करते हैं वो 24 तारीख को मैथ का एग्ज़ाम देने के लिए तैयार रहेंगे। ठीक है, यहाँ पर पूरे बिहार बोर्ड, बिहार के स्टूडेंट को घबराने वाली कोई बात नहीं है, टेंशन लेने वाली बात नहीं है। सिर्फ मोतिहारी जिला जितने, मोतिहारी जिला से जितने भी स्टूडेंट बिलोंग करते हैं उनको भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ जान लेना है कि हाँ मैथ का पेपर रद्द हो गया है और फिर से एग्ज़ाम देना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आगे भी है कि मोतिहारी अनुमंडल के 25 परीक्षा केंद्रों की मैट्रिक की प्रथम पाली की गणित की परीक्षा रद्द करने की कार्रवाई पूर्वी चंपारण के जिलाधिकारी की रिपोर्ट पर हुई। ये जो 25 परीक्षा केंद्रों यानी कि 25 एग्ज़ाम सेंटर में जो प्रथम पाली में मैथ का एग्ज़ाम हुआ था, तो उसको रद्द करने का जो रिपोर्ट किए थे वो पूर्वी चंपारण के जिला अधिकारी किए थे कि नहीं मैथ का परीक्षा रद्द कर देना है, वही रिपोर्ट किए थे। मतलब पूरी सत्यता की जांच कर कि क्या सही है क्या गलत है। ठीक है, और वो 25 केंद्र यानी कि 25 एग्ज़ाम सेंटर में देखिए ये पूरा 25 एग्ज़ाम सेंटर का नाम दे दिया गया है, हर एक एक एग्ज़ाम सेंटर का नाम दे दिया गया है जहाँ पर एग्ज़ाम हुआ था, जहाँ से मतलब मैथ मैथ की परीक्षा रद्द कर दी गई है। जैसे कि Mujib girls high school, Mangal seminary, Gopal Shah विद्यालय, ये सभी जितने भी स्कूल का नाम दिया है ये 25 स्कूल का नाम है, एग्ज़ाम सेंटर का नाम है, जहाँ पर 17 फरवरी को फर्स्ट Sitting का मैथ का एग्ज़ाम हुआ था। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग मिला भी सकते हैं कि आप लोग का इसमें कोई जो भी आप लोग का सेंटर है, जो भी कॉलेज, जो भी स्कूल जिसमें जहाँ पर आप लोग का सेंटर गया था, मिला लीजिए कि इसमें से आप लोगों का है है कि नहीं। ठीक है, जितने भी मोतिहारी ज़िले के स्टूडेंट हैं। ठीक है, अब देखिए जो आप लोगों का 24 मार्च को एग्ज़ाम होगा, एक मिनट, हाँ, जो आप लोगों का 10th क्लास के जो मैथ का परीक्षा सत्रह फरवरी का रद्द हुआ है तो फिर वो चौबीस मार्च को होगा ना, तो चौबीस मार्च को होगा साढ़े नौ बजे से लेकर बारह बज के पैंतालीस मिनट तक, ठीक है, यानी कि सुबह साढ़े नौ बजे से लेकर बारह बज के पैंतालीस बजे तक, ठीक है। तो यहाँ पर जिस तरह नॉर्मल सत्रह फरवरी को एग्ज़ाम हुआ था साढ़े नौ बजे से लेकर मतलब बारह बज के पैंतालीस मिनट तक, बिल्कुल उसी तरह चौबीस मार्च को भी मैथ का एग्ज़ाम होगा साढ़े नौ बजे से लेकर बारह पैंतालीस तक। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लोगों का एडमिट कार्ड वही रहेगा, पूर्वानिर्गत एडमिट कार्ड से ही पुनर्परीक्षा ली जाएगी। जो आप लोगों का पहले से ही एडमिट कार्ड बना हुआ है, जिस जिस एडमिट कार्ड को लेकर आप सत्रह फरवरी को एग्ज़ाम देने गए थे, उसी एडमिट कार्ड को लेकर आप लोगों को चौबीस मार्च को भी एग्ज़ाम सेंटर पर जाना है, ठीक है। और वहाँ पर जाकर आप लोगों को पुराने वाले ही एडमिट कार्ड से वहाँ पर आप लोगों को एंट्री मिल जाएगी और वहाँ पर आप लोगों को जाकर एग्ज़ाम दे देना है, ठीक है। तो ये एक तरह से लीक हो गया तो कोई दिक्कत नहीं, इसमें डरने की क्या बात है। चौबीस तारीख को फिर से एग्ज़ाम होगा, आज सोलह तारीख है, ठीक है, तो चौबीस तारीख तो अभी कुछ दिन बचा है, इस दिन इतने इतने दिनों में आप एग्ज़ाम मैथ की तैयारी भी कर लेंगे, ठीक है। जो भी आप, या तो ये हो सकता है कि जो आप सत्रह फरवरी को एग्ज़ाम दिए थे, अगर वो सत्रह फरवरी का मैथ का एग्ज़ाम अगर आप लोगों का घटिया गया हो, अच्छा नहीं गया हो, तो यहाँ पर आप लोग को कुछ दिन मिल जा रहा है ताकि आप लोग मैथ की तैयारी अच्छी कर ले और फिर से चौबीस तारीख को एग्ज़ाम होगा तो आप क्या कर ले, इसमें मैथ का पेपर आप लोग अच्छा से लिख कर आए, ठीक है, मैथ के पेपर में। और अगर जिन भी स्टूडेंट का एग्ज़ाम अच्छा गया था सत्रह फरवरी के मैथ का, तो वो और भी तैयारी कर ले, इतना दिन मिला है ना अभी, अब सोलह तारीख है, चौबीस तारीख, चौबीस मार्च को एग्ज़ाम होगा, तो अभी इतना दिन है, तो आप लोग और भी ज़्यादा तैयारी कर लीजिए मैट्रिक मैथ का, ठीक है। उस तरह आप लोग का और तैयारी कर कर जाएंगे चौबीस मार्च को सेंटर पर, तो आप लोग अच्छा लिख पाएंगे, ठीक है। तो I think सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे, इतना आप लोगों को मालूम चल गया होगा और सारी चीज़ें मतलब मेरी बातों को आप लोग समझ गए होंगे कि बिहार बोर्ड जो है ना मैट्रिक के मैथ का परीक्षा रद्द की है, लेकिन पूरे बिहार में नहीं रद्द की है, सिर्फ पूर्वी चंपारण के मोतिहारी अनुमंडल में की है, और भी नहीं तो पच्चीस परीक्षा केंद्र यानी कि पच्चीस सेंटर का, और भी नहीं तो प्रथम पाली first Sitting का, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सबसे ज़्यादा चारों तरफ शेयर कर दीजिए ताकि सभी स्टूडेंट के पास ये पहुंच सके और वो इस वीडियो को देखकर मतलब उनको मालूम चल जाए कि हाँ मैथ की परीक्षा तो रद्द हुई है लेकिन पूरे बिहार में नहीं रद्द हुई है, ठीक है। उनको सही जानकारी मिल सके और उन जितने भी स्टूडेंट हैं उनके बीच जो अफवाह फैला हुआ है वो मतलब मिट सके और उनको सही जानकारी मिल सके, ठीक है। तो चलिए, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।